दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ficus plant की कितनी वेराइटियाँ होती हैं या मेरे पास इसकी कौन-कौन सी वेराइटियाँ हैं, इस प्लांट को किस तरीके से हम अच्छी तरह से ग्रो कर सकते हैं, इस प्लांट के लिए कैसा सोइल मिक्सर होना चाहिए, इसका fertilizer क्या होना चाहिए, किस लोकेशन में रखने से ये पौधा अच्छी तरह से ग्रोथ करेगा, इन्हीं सब केयर टिप पर बात करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखना। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विनोद, स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Vinod's garden में। इस समय मेरे टेरेस गार्डन में ficus plant की कुल पांच वेराइटियां हैं, जिसमें से पहले नंबर पर ये फाइकस फैमिली की सबसे छोटी छोटी पत्तियों वाला पौधा, इसका नाम फाइकस माइक्रोकार्पा है। ये पौधा पिछले दो सालों से मेरे पास है। नर्सरी पर मैंने जब इस पौधे को लिया था तब उस समय ये इसी प्रकार से आठ इंच के पोट में लगा हुआ था और ये पौधा मुझे टू फिफ्टी रुपीज़ में मिला था। जिस समय मैंने इस पौधे को ख़रीदा था उस समय इसके पोट में से नीचे से कुल तीन ब्रांच निकल के आई थी, जिन तीनों ब्रांचों को मैंने पिछली मानसून में डिवाइड कर कर तीन अलग-अलग प्लांट बना लिए। देखिए, कुछ ही समय में इस पौधे ने अच्छी ग्रोथ की है और इसका ट्रंक भी मैच्योर लग रहा है। छोटे bonsai या topiary बनाने के लिए फाइकस फैमिली का ये पौधा बहुत ही बेस्ट होता है। फाइकस फैमिली में सबसे छोटी-छोटी पत्तियां होने के कारण इसे आसानी से bonsai में कन्वर्ट किया जा सकता है। जैसे कि आप मेरा ये कटिंग से या डिवाइड से तैयार किए गए दूसरे पौधे को देख सकते हैं। इस पौधे ने भी एक साल में इतनी अच्छी तरह से ग्रोथ की है और इसका रूट स्ट्रक्चर देखने में बहुत खूबसूरत नज़र आ रहा है। इस प्लांट के सोइल मिक्सर की बात कर ले तो हालांकि ये पौधा किसी भी सोइल में अच्छी तरह से लग जाता है या ग्रो करता है, पर इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए इस पौधे को पोरस और हल्की मिट्टी बनाकर ग्रो करें। इसके लिए आप एक हिस्सा वर्मी कंपोस्ट, एक हिस्सा सैंड और एक हिस्सा गार्डन सॉइल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी मिट्टी को तैयार करके उसमें एक दो मुट्ठी नीम खली, एक दो मुट्ठी बोन मिल और कोई भी अच्छा फंगिसाइड हो उसका एक या डेढ़ चम्मच डालकर इस पौधे को ग्रो कर लीजिए। ये पौधा अच्छी तरह से ग्रो करेगा। साथ ही साथ इस पौधे के वाटर रिक्वायरमेंट की बात करें तो इस पौधे को मॉइस्ट सोइल पसंद होती है, यानी कि आप इसके गमले की एक या डेढ़ इंच मिट्टी सूखते ही इस पौधे को तुरंत पानी दीजिए। गर्मियों के सीजन में आपको इसके वाटर रिक्वायरमेंट को खास ध्यान में रखना होगा। आपको इसकी मिट्टी को हमेशा मॉइस्ट रखना है और जब भी आप इसको वाटरिंग करें तो ऊपर से नहलाते हुए इस पौधे को वाटरिंग करें, जिससे गर्मियों में ये पौधा अपनी अच्छी ग्रोथ करता रहेगा। दूसरे नंबर पर ये जो पौधा आप देख रहे हैं, इस पौधे को फाइकस पांडा या गोल्डन फाइकस के नाम से जाना जाता है। लगभग छः या सात सालों से यह पौधा मेरे पास है। इस पौधे को नर्सरी से लगभग मैंने फिफ्टी रुपीज़ पॉली बैग में ख़रीद कर लेके आया था और इस पौधे को इसी आठ इंच के पॉट में मैंने ग्रो किया है। छः सात सालों में इस पौधे ने अपनी ग्रोथ किस प्रकार से की है आप देख ही सकते हैं। ये पौधा, इसका रूट सिस्टम और इसकी एरियल रूट इस प्रकार से बनी है कि ये पौधा कुछ ही समय में bonsai में कन्वर्ट करने के लिए रेडी है।
इस पौधे को मैं हर दो साल में इसके इस पोट से निकालकर इसकी रूट की कटिंग और ट्रिमिंग करके फिर इसी पोट में दोबारा नई मिट्टी और नई खाद के साथ रिपोर्ट कर देता हूँ। ये पौधा लगभग पाँच या छः फीट का था, लेकिन मैंने इस जगह से इस पौधे को कट कर दिया, जिससे ये पौधे की हाइट मेंटेन हो रहे, जिसके कारण मैं इसकी अच्छी topiary या bonsai में इसे अच्छी तरह से कन्वर्ट कर सकूँ। इसके अलावा इस समय ficus की ये तीसरी वैरायटी मेरे पास है, जिसे आइसलैंड ficus के नाम से जाना जाता है। ये छोटा सा दिखने वाला पौधा, ये भी मान के चलिए मेरे पास, मेरे गार्डन में लगभग चार सालों से है। इस पौधे की कटिंग, ट्रिमिंग और प्रूनिंग करके मैंने इस पौधे को इस हाइट में, इस शेप में मेंटेन करके रखा है। इस पौधे की भी bonsai बनाने का मेरा विचार है, जिससे मैं इसकी समय समय पर कटिंग, प्रूनिंग और पिंचिंग करता रहता हूँ। और इसमें इस तरीके से एरियल रूट भी बने हैं, जिसकी मोटाई देखकर आप इसकी उम्र का अंदाज़ा लगा सकते हैं। ficus plant की किसी भी वैरायटी को आप एक पोट में काफ़ी लंबे समय तक ग्रो करके रख सकते हैं। ये पौधा लगभग तीन साल से इसी पोट में लगा हुआ है। इस पौधे की एक कटिंग लेकर मैंने ये एक और पौधा बनाया है। ये पौधा भी काफ़ी देखने में नीचे से इसकी स्टेम मैच्योर लगती है। इस पौधे को भी मैं एक bonsai plant की तरह रेडी कर रहा हूँ। ficus plant को हरा भरा और उसकी अच्छी ग्रोथ पाने के लिए इस पौधे को नाइट्रोजन और फास्फोरस रिच fertilizer पसंद है, जिसके लिए आप 15-15 दिनों के अंतर पर इसे काउडंग या वर्मी कंपोस्ट का लिक्विड fertilizer दे सकते हैं। महीने में एक बार इसके पोट में बोन मिल या रॉक फोर्ट फॉस्फेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, या तो फिर केमिकल में बैलेंस है एन पी के नाइनटीन नाइनटी नाइन दो ग्राम एक लीटर पानी में मिलाकर आप इसके पोट में भी दे सकते हैं और इस प्लांट पर स्प्रे भी कर सकते हैं। ficus plant की ये जो मेरे पास चौथी वैरायटी है, इस प्लांट को फाइकस बेंजामिना वेरीगेटेड या फाइकस स्टारलाइट के भी नाम से जाना जाता है। इसकी खूबसूरत सी चमकदार और वेरीगेटेड पत्तियों की वजह से ये फाइकस की किसी भी वैरायटी में सबसे डिमांडिंग पौधा है। हालांकि फाइकस बेंजामिना में कई और भी कलर आते हैं, जैसे कि normal green colour, golden colour, black colour या इसके काफ़ी अलग-अलग वेरिएशन भी मिलते हैं। ये पौधा लगभग तीन साल से मेरे पास है। आप इसकी स्टेम को देखकर इसकी उम्र का अंदाज़ा लगा सकते हैं। हालांकि ये लगभग पाँच या छः फीट का पौधा था, लेकिन मैंने इस पौधे को ऊपर से ट्रिम कर दिया। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए, इस जगह से मैंने इस पौधे को चॉप कर दिया, जिसके कारण यह पौधा ऊपर से ग्रोथ करना, इसकी ऊपरी ग्रोथ रुक कर ये साइड से अच्छी तरह से ग्रोथ करने लगा, जिससे इसका एक शेप मेंटेन हो गया। और ये पौधा इस समय आप देख रहे हैं अच्छी सी शेप लेते हुए ये पौधा नज़र आ रहा है। इस पौधे को मुझे इस तरीके से ही topiary कह लीजिए या bonsai कह लीजिए, पर इसी हाइट में इसी तरीके से ग्रो करना है। इसलिए मैं समय-समय पर इस पौधे की पिंचिंग और ट्रिमिंग करता रहता हूं, जिससे इसका ये शेप मेंटेन रहे।
पांचवें और लास्ट नंबर पर आप जिस पौधे को देख रहे हैं, ये भी ficus plant की ही एक वैरायटी है, जिसका नाम पिट्टोस्पोरम है। इसकी भी पत्तियाँ वेरीगेटेड और आगे से राउंड शेप में नज़र आती हैं। लाइट और लोकेशन की बात करें तो ficus plant की किसी भी वैरायटी को आप सेमी शेड से लेकर हाफ डे सनलाइट में रख सकते हैं। ये पौधा इन लोकेशन में अच्छी तरह से ग्रो होता रहता है। बस मई जून की तेज़ गर्मी में आपको इस पौधे को शेड में रखना है। तेज़ धूप और गर्म हवा की वजह से इनकी पत्तियाँ बर्न होने लगती हैं, जिससे आपको इन्हें इस समय ग्रीन नेट के नीचे या शेड में रखना सही रहेगा। इंसेक्ट और पेस्ट की बात करें तो ficus plant की किसी भी वैरायटी का पौधा बहुत ही हार्डी पौधा होता है। इस पर मैंने आज तक किसी भी प्रकार के इंसेक्ट और पेस्ट को लगते नहीं देखा। फिर भी कभी आपको इस पर कुछ मिलीबग लगे हुए दिखाई दें तो आप इसे पानी के तेज़ प्रेशर प्रेशर से धो सकते हैं, जिससे ये इंसेक्ट इस पर से हट जाएंगे। इन सभी वैरायटियों के ficus plant के प्रोपोगेशन की बात करें तो स्प्रिंग सीजन में और मानसून सीजन में इनकी कटिंग को आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इनकी कटिंग को 100% सक्सेसफुली ग्रो करने के लिए मानसून का सीजन बेस्ट होता है। पिछले मानसून के सीजन में मैंने फाइकस पांडा की इस मोटी सी कटिंग को इस चार इंच के पोट में ग्रो किया था और आप देख सकते हैं कि सक्सेसफुली इसकी कटिंग ग्रो हो चुकी है। तो बस दोस्तों, आई होप कि ये मेरा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करना, अपने दूसरे गार्डनर दोस्तों के साथ शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके, इसलिए बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करना। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट प्लांट की केयर को लेकर। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.